आप देख रहे हैं HR News. हम आपको एक तस्वीर दिखा रहे हैं। आप इस फव्वारे को देख करके कहीं ये ना समझ ले कि किसी ने बोरिंग कराई है और ये पानी बोरिंग का आ रहा है। जी हाँ, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। ये तस्वीरें भेजी है रेवाड़ी के गांव खड़गवास से हमें ग्रामीणों ने। इन तस्वीरों की हकीकत हम आपको बताएंगे विस्तार से। पहले आप ध्यान से देखिए किस तरीके से और कितनी रफ्तार से इस फव्वारे से पानी निकल रहा है जमीन से, और ये पानी पिछले तीन चार दिनों से लगातार यूं ही बह रहा है, जबकि बार बार ये दावा किया जाता है कि जल है तो जीवन है, यानी कि जीवन बचाने के लिए पानी की एक एक बूंद को बचाना अति आवश्यक है जीवन जीने के लिए। पानी की एक एक बूंद बचाने के लिए शासन प्रशासन द्वारा, हमारी सरकारों द्वारा करोड़ों रुपए के विज्ञापन प्रकाशित किए जाते हैं ताकि आम आदमी जागरूक हो और पानी की एक एक बूंदों को बचाए, व्यर्थ ना जाने दे पानी को। पानी बचाने का जिम्मा जिस विभाग का है, यानी कि पब्लिक हेल्थ, पब्लिक हेल्थ का मतलब जन स्वास्थ्य विभाग, जिसको बार बार सूचित करने के बावजूद भी आज तक उसने इस फव्वारे को बंद करने की कोई कदम नहीं उठाया कि किस तरीके से ये पानी बह रहा है, इसको रोका जाए, लीकेज ये है। ग्रामीणों ने हमें तस्वीर वहां से भेजी है। उन लोगों का साफ तौर पे कहना है कि पिछले तीन चार दिनों से ये फव्वारा इसी तरीके से नीचे पाइपलाइन लीकेज है और ये पानी इसी तरीके से व्यर्थ जा रहा है। तो आप अंदाजा लगा सकते हैं कि कथनी और करनी में कितना फर्क है। ये तस्वीरें बयां कर रही है कि कितनी लापरवाही है। आपको यहां पर बता दें, हमने कुछ दिन पहले आपको एक तस्वीर दिखाई थी कि किस तरीके से पब्लिक हेल्थ का एक जो नाला टूटा हुआ था उस पर लोहे का जाल नहीं होने की वजह से एक महिला उसमें गिर गई थी और उसकी टांग भी टूट गई थी। ग्रामीणों ने बताया कि इतने दिन होने के बावजूद भी आज तक जन स्वास्थ्य विभाग ने वहां कोई कार्रवाई नहीं की और स्थिति जस की तस है। वो भी तस्वीरें आज हमें दोबारा उन ग्रामीणों ने भेजी है, वो भी हम आपको दिखा रहे हैं। तो ये एक गांव की तस्वीर है और इससे ये अंदाजा लगाया जा सकता है कि कहीं ना कहीं अब ग्रामीण जागरूक हो गए हैं और वो मीडिया को इस तरीके की अपने ग्रामीण क्षेत्र से तस्वीरें भेजते हैं। लेकिन शर्मसार करने वाली स्थिति है, जिस विभाग का जिम्मा है जागरूक होने का, वो अभी तक जागरूक नहीं हुआ है और ना ही वो इन पर गंभीरता से कुछ सोचता है। ऐसी कमरों में बैठते हैं, अगर कोई मामला आ जाता है तो उस पर कोई कार्रवाई वो करते नहीं है, चाहे आप ऐसी कितनी ही तस्वीरें दिखा लें। ये पब्लिक हेल्थ का रवैया है, यानी कि जो जन स्वास्थ्य विभाग है। हालांकि ग्रामीण क्षेत्रों में जगह जगह इनके कार्यालय है, लेकिन उसके बावजूद भी कोई कार्रवाई नहीं हो रही। किसी भी अधिकारी कर्मचारी को शर्म नहीं आती है कि ये पानी व्यर्थ जा रहा है, कि इस पानी को रोका जाए। और जो ये बड़े बड़े दावे किए जाते हैं, प्रचार प्रसार किया जाता है कि एक एक बूंद आप बचाइए, जल ही जीवन है, तो कैसा जीवन है ये अंदाजा आप इन विभाग की कार्य प्रणाली को देख करके लगा सकते हैं कि पिछले चार दिनों से ये पानी इसी तरीके से व्यर्थ जा रहा है।
ग्रामीणों ने हार करके जब कोई कार्रवाई नहीं हुई तो मीडिया का सहारा लिया और मीडिया को ये तस्वीरें भेजी, क्योंकि आपको बता दें सीवर के ढक्कन हो चाहे पानी की निकासी का बंदोबस्त हो, ये तमाम जिम्मा पब्लिक हेल्थ के पास है, यानी कि जन स्वास्थ्य विभाग के पास है। और जन स्वास्थ्य विभाग कैसा कुंभकर्णी नींद सोया हुआ है, ये अंदाजा आप और हम लगा सकते हैं इन तस्वीरों को देख करके कि कोई भी वहां सुनने वाला है नहीं। आखिर ऐसा क्यों? कौन है इन सबका जिम्मेदार? क्या आपको लगता है ऐसे अधिकारियों के खिलाफ, कर्मचारियों के खिलाफ सख्त से सख्त कार्रवाई होनी चाहिए जो ये पानी व्यर्थ जा रहा है या जो जिसको नुकसान हो रहा है इन खड्डों में गिरने से, उसकी भरपाई इन अधिकारियों से करनी चाहिए? जनता टैक्स देती है इस उम्मीद पर कि अधिकारी काम करेंगे, और इन अधिकारियों को सैलरी भी जनता के पैसों से ही मिलती है, यानी कि जो टैक्स का पैसा आता है उसी से ही इनको सैलरी भी मिलती है। उसके बावजूद भी कोई कार्रवाई करने को तैयार नहीं है। ये तस्वीरें अपने आप में बहुत कुछ कह रही हैं। अब देखने वाली बात यह है, क्या ये पब्लिक हेल्थ यानी कि जन स्वास्थ्य विभाग के अधिकारी इन तस्वीरों को देख करके कोई कार्रवाई करेंगे या ये मामला नू ही लटका रहेगा, ये पानी नू ही बहता रहेगा? आप समझिए कितना जीवन ये पानी बचा सकते थे जो व्यर्थ पानी जा रहा है। और जो हमने आपको एक जाल दिखाया किस तरीके से वो जाल टूटा हुआ है, सीवर के ढक्कन आप जाइए, पिछले दिनों भी हमने दिखाया था किस तरीके से शहर भर में जगह जगह सीवर के ढक्कन टूटे पड़े हैं। बारह हजारी का हमने दिखाया था, वहां भी आज तक कोई कार्रवाई नहीं हुई है। तो आप समझ सकते हैं, हमने आपको भाड़ावास रोड का दिखाया था अनाज मंडी के पास कि एक ढक्कन लगा दिया लेकिन दूसरा छोड़ दिया। तो ये बहुत कुछ तस्वीरें बयां कर रही हैं और ये तमाम जिम्मा है पब्लिक हेल्थ का, जन स्वास्थ्य विभाग का। देखने वाली बात यह है, क्या ये जन स्वास्थ्य विभाग अपनी कुंभकर्णी नींद से जगेगा? फिलहाल इतना ही, फिर किसी टॉपिक के साथ हाजिर होते हैं, तब तक के लिए नमस्कार।